हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे आज के इस वीडियो में। दोस्तों वैसे तो हम भारतीय संविधान को आ, जो है क्रम वाइज समझने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जो कि अभी कुछ हाल ही में पीसीएस का और कल यूपीएससी का एग्ज़ाम है, तो मैं काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं डाल रहा था क्योंकि मेरा भी कल एग्ज़ाम है और 24 अक्टूबर को भी मेरा एग्ज़ाम लगा है, तो मैं अपनी तैयारी में बिजी था। कल मेरा एग्ज़ाम है तो आज भी मैं तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि आज कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का छोटा सा वीडियो डालता हूँ। तो दोस्तों ये एक बहुत ही very important most important topic का वीडियो है, जो कि लगभग लगभग छोटे या बड़े सभी प्रकार के एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन उठ जाते हैं। क्वेश्चन सबसे पहले कहाँ से आएगा, देखो मैंने ये जो क्वेश्चन, ये जो टॉपिक उठाया है ये भारतीय भाषा से उठाया, राजभाषा से, ठीक है। राजभाषा एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से छोटे से बड़े सभी एग्जाम्स में राजभाषा से क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर एक छोटी सी मैंने ट्रिक ली है आपको याद कराने के लिए। ट्रिक मैंने बनाई है कि 21 साल के सिंधी ने 71 साल के नेपाली को मणिपुरी तथा कोंकणी सिखाई। देखिए क्या है ट्रिक कि 21 साल के सिंधी ने 71 साल के नेपाली को कोंकणी तथा मणिपुरी सिखाई, ठीक है। आप पहले मणिपुरी बोल सकते हैं, बाद में कोंकणी बोल सकते हैं। किंतु अब किंतु के बाद क्या है, किंतु बानवे साल की मैथिली को, किंतु बानवे साल की मैथिली को बोडो, डोंगरी, संथाली सब आती थी। बोडो, डोंगरी, संथाली सब आती थी, ये सब भाषाएं हैं। तो इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य ये है कि इक्कीसवें संविधान संशोधन, इक्कीसवें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है, इक्कीसवें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी भाषा को, पहले आप भाषा का सिस्टम देख लीजिए फिर मैं आपको समझाता हूँ। राजभाषा का जो उल्लेख है वो अनुच्छेद 343 से 351 तक किया गया है। इसमें संघ की राजभाषा 343 और 44 में है और प्रदेशों की राजभाषाएं अनुच्छेद 345 से अनुच्छेद 347 तक हैं। और हाई कोर्ट तथा सुप्रीम कोर्ट की जो राजभाषा, जो भाषा है वो 348 से तीन सौ उनचास अनुच्छेद में है, ठीक है। अब आते हैं कि किस अनुसूची में राजभाषा है, तो राजभाषा आठवीं अनुसूची में है और इसमें कुल जो है 22 भाषाएं हैं। कुल कितनी भाषाएं हैं इसमें? 22 भाषाएं हैं। इसी अनुसूची में पहले कितनी भाषाएं थी? पहले 14 भाषाएं थी, अब कितनी हैं? 22 हैं। भाग कौन सा है? तो ध्यान रखना 22वां भाग है आपका, 22वां भाग आठवीं अनुसूची, ठीक है, और अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन तक। छोटे लेवल के एग्जाम्स में अनुच्छेद पूछा जाता है, ठीक है। और पहले कितनी थी ये भी आप जान लीजिए, पहले चौदह थी, अब कितनी हो गई हैं, बाईस हो गई हैं, यानी कि आठ भाषाएं बाद में जोड़ी गई, बारी बारी से संविधान का जो है अनु संशोधन कर करके। अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी भाषाएं, अभी हम अपनी ट्रिक पर चर्चा करेंगे, पहले देख लीजिए कौन-कौन सी भाषाएं हैं। तो पहले नंबर पे है असमिया, बंगला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मलया-, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, तमिल, तेलुगु, उर्दू। ये इतनी भाषाएं पहले थीं जब संविधान 1950 को लागू हुआ था, ठीक है। 26 जनवरी 1950 में जब हमारा संविधान लागू हुआ तो उसमें केवल 14 भाषाएं थीं, ठीक। उसके बाद में, अ, आठ भाषाएं और जोड़ी गई, कौन-कौन सी? सबसे पहले सिंधी जोड़ी गई जो कि 21वें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ी गई थी। फिर आपकी कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, ये तीन भाषाएं जोड़ी गई। इन्हें जोड़ा गया था इकहत्तरवें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ बानवे में। कब जोड़ा गया था? इकहत्तरवें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ बानवे में। फिर जोड़ी गई चार भाषाएं और जोड़ी गई, बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली। बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली, और इन्हें जोड़ा गया सन 2004 में बानवेवां संविधान संशोधन के तहत, 92 संविधान संशोधन के तहत सन 2004 में इनको जोड़ा गया। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सन 2004 में ये संविधान संशोधन लागू हुआ था और 2003 में ये संसद में पास हुआ था, मतलब कि, अ, पास नहीं हुआ था, मतलब, अ, इसको लाया गया था 2003 में। 2003 में लाया गया और इसे लागू होने में एक साल लग गया था, यानी 2004 में लागू हुआ था। इसीलिए किसी किसी बुक में 2003 मिलता है और किसी किसी बुक में 2004 भी मिलता है। तो इसका जो पूर्णतया, अ, जो एकदम सही मैं बताऊं तो 2004 है, ठीक है। 2004 को क्योंकि ये लागू हो गया था, 2004 को ये चार भाषाएं संविधान में शामिल करी गई थी। संविधान का संशोधन कौन सा था? तो ये था आपका 21वां, और ये था आपका कौन सा इकहत्तरवां, और ये था आपका बानबे, नाइन्टी टू वाला, ठीक है। तो यहाँ पर उसी की ट्रिक मैंने बताई कि 21 साल के सिंधी ने, 21 साल के सिंधी ने 71 साल के नेपाली को मणिपुरी तथा कोंकणी सिखाई, किंतु 92 साल की मैथिली को बोडो, डोंगरी, संथाली सब आती थी, ठीक है। क्या बोलेंगे कि 21 साल के सिंधी ने 71 साल के नेपाली को कोंकणी तथा मणिपुरी सिखाई, किंतु, अ, 92 साल की मैथिली को बोडो, डोंगरी, संथाली सब आती थी, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि 21 साल के सिंधी मतलब 21वें संविधान संशोधन के तहत कौन सी भाषा शामिल की गई? सिंधी भाषा शामिल की गई। और इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत नेपाली, मणिपुरी तथा कोंकणी को शामिल किया गया। और बानबे साल से मतलब है कि बानबे संविधान संशोधन के तहत मैथिली, बोडो, डोंगरी और संथाली को शामिल किया गया। मैं बता दूं आपको कि ये भाषाएं कहाँ कहाँ बोली जाती हैं। तो असमिया आपकी असम में बोली जाती है, बंगला पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में बोली जाती है, गुजराती गुजरात में बोली जाती है, हिंदी समूचे उत्तर भारत में बोली जाती है, छत्तीसगढ़ वगैरह, उत्तर प्रदेश वगैरह, बिहार हो गया, उत्तराखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, इन सब में बोली जाती है। कन्नड़ आपकी जो है उधर चलती है, मैं, तमिलनाडु साइड में, ठीक है, केरल वगैरह में। हाँ, कन्नड़ भाषा केरल में बोली जाती है। कश्मीरी कश्मीर में, मलयालम आपकी मेघालय में बोली जाती है और मराठी महाराष्ट्र में बोली जाती है, उड़िया उड़ीसा, पंजाबी पंजाब में, संस्कृत आपकी केरल का एक छोटा सा गांव है वहाँ पर बोली जाती है। बाकी संस्कृत अब भारत के किसी भी हिस्से में नहीं बोली जाती, केवल केरल का एक गांव है और वहाँ पर पूरे गांव में संस्कृत भाषा अभी भी बोली जाती है। तमिल की मैं बात करूँ तो तमिलनाडु में बोली जाती है। तेलुगु भी आपकी लगभग तमिलनाडु के इलाकों में में चलती है, कर्नाटक वगैरह में, ठीक है। उर्दू, उर्दू कश्मीर के कुछ इलाकों में बोली जाती है। सिंधी, सिंधी आपकी पंजाब, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में, पंजाब नहीं, पंजाब के कुछ हिस्सों में, भारत में पंजाब के कुछ हिस्सों में और पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंधी भाषा बोली जाती है। कोंकणी की बात करें तो यह गोवा और महाराष्ट्र के तटीय इलाकों में बोली जाती है, समुद्री इलाकों, समुद्र के किनारे, ठीक है। और बाकी मूलतः ये गोवा में बोली जाती है। मणिपुरी तो आपकी मणिपुर में बोली जाएगी, जानते ही हैं। नेपाली नेपाल से सटे भारत के राज्यों में और नेपाल में बोली जाती है। बोडो आपकी म्यांमार से सटे, म्यांमार बर्मा, ठीक है, म्यांमार से सटे जो है राज्यों में, भारत के राज्यों में बोली जाती है। डोंगरी, डोंगरी लैंग्वेज जो है आपकी, ये आपकी बोली जाती है आ, मतलब यही शायद असम वगैरह की साइड में बोली जाती है। संथाली आपकी पूर्णतया जो है आदिवासी लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, मतलब कि वे भी बिहार विहार के इलाकों में चली जाती है और असम वगैरह में बोली जाती है शायद। इन दो के बारे में मुझे कुछ कंफर्म हो नहीं रहा है, मुझे कायदे से याद नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने याद तो किया नहीं, बस ऐसे ही आ गया, ठीक है। बट इन सब का कंफर्म है कहाँ बोली जाती है। वैसे कहाँ कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है वो ये पूछा तो नहीं जाता है, बट आपकी जनरल नॉलेज की मैं बता देता हूँ। मैथिली आपकी बिहार में, ठीक है, बिहार के और उत्तर प्रदेश, बिहार में और उत्तर प्रदेश के तराई इलाकों में बोली जाती है मैथिली। एक मतलब कि इसकी लेडीज सिंगर भी हैं जो काफ़ी फेमस हैं, तो मैथिली भाषा आपकी यूपी और बिहार में बोली जाती है। तो ये थी कुछ हमारी राजभाषा से संबंधित बातें, आपको समझ में आई होगी। अगर आपको ट्रिक समझ में आई है तो फिर मज़ा आएगा। अब हम सीखेंगे कुछ और, यानी मूल कर्तव्य से संबंधित चीज़ें। तो चलिए हम बात करेंगे मूल कर्तव्य पर, तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे अपने मूल कर्तव्यों की, क्योंकि मूल कर्तव्य से भी क्वेश्चन लगभग पूछ लिए जाते हैं। मौलिक अधिकार की बात हम करेंगे, जल्द ही करेंगे, ठीक है। मेरा एग्ज़ाम हो जाए फिर मैं आपको मूल कर्तव्य के बारे में बताऊंगा, ठीक है। और अपनी जो सीरीज़ चल रही थी ना रेगुलर, वो वैसे ही चलेगी, ठीक है। बस ये बीच में मैंने थोड़ा सा इंटरेस्ट के लिए आपके डाल दिया। देखिए सबसे पहली बात करेंगे कि मूल कर्तव्य जो हमारे, हम पढ़ेंगे मूल कर्तव्यों के बारे में, ठीक है। मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्यों को जो भारत के संविधान में जोड़ा गया वो सबसे पहले सन 1976 में जोड़ा गया, ठीक है। सन 1976 में जो वर्तमान कांग्रेस सरकार थी उसने एक समिति का गठन किया था जिसका नाम था सरदार स्वर्ण सिंह समिति, जो बयालीसवां संविधान संशोधन लेकर आई थी, ठीक है, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। तो बात करेंगे सरदार स्वर्ण सिंह समिति की। इस समिति ने क्या किया कि रूस के संविधान के आधार पर, यानी कि जो मूल कर्तव्य हैं वो कहाँ से लिए गए, तो ध्यान रखना रूस के संविधान से लिए गए। यह भी पूछा जाता है, एक एक बात पूछी जाती है। देखो किस समिति के जरिए लागू हुए, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के जरिए लागू हुए, ठीक है। किस संविधान से लिए गए, तो रूस के संविधान से लिए गए। भाग कौन से भाग में है, तो भाग चार का एक नया भाग जोड़ा गया। अनुच्छेद कौन सा है, इक्यावन का एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया, ठीक है। बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया 1976 में। जब बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत 1976 में जोड़ा गया था तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने इनकी संख्या आठ निर्धारित करी थी, लेकिन जब इसे लागू किया गया, जब जोड़े गए तो इनको जो है संख्या थी इनकी दस, ठीक है। कुल दस मूल कर्तव्य भारतीय संविधान में जोड़े गए अनुच्छेद एक से, अनुच्छेद इक्यावन का और भारत भाग चार का में, ठीक। बाद में क्या हुआ कि छियासवें संविधान संशोधन 2002 के तहत अनुच्छेद इक्यावन का को जोड़ा गया, 21 का, ध्यान रखना अनुच्छेद 21 का छियासवां संविधान संशोधन 2002 में हुआ था, ठीक है। कहीं कहीं 2000 भी मिलता है, तो 2002 में हुआ था। और जो है 21 का नया एक अनुच्छेद जोड़ा गया 21 का, और इसके तहत ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य शामिल किया गया। ध्यान रखना कि अब मौ-, जो मौलिक कर्तव्य यानी जो मूल कर्तव्य हैं उनकी जो कुल संख्या है, अब अगर अब संख्या पूछे तो ध्यान रखना ग्यारह है, ठीक है। अब इनकी संख्या क्या है, ग्यारह है, जिसके तहत यह प्रावधान किया गया कि 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को शिक्षा दिलाना उनके माता-पिता का मूल कर्तव्य होगा, उनके माता-पिता का कर्तव्य होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना कि जो है शिक्षा को मूल कर्तव्य कब बनाया गया, छियासवें संविधान संशोधन सन 2002 में, ठीक है। और 6 से 14 साल के सभी बच्चों को उनके माता-पिता द्वारा उन्हें शिक्षा दिलाना, माता-पिता या जो भी उनका पालक हो, ठीक है, जो जिसने उन्हें पाल पोस कर बड़ा किया हो, किसी किसी के माता-पिता नहीं होता तो उनके रिलेशन वाले उनको पालते हैं, या कोई भाई या बहन पालती है, तो जो भी उनको पाले पोसेगा उसका ये मूल कर्तव्य होगा कि वो उन्हें जो है शिक्षा दिलाए। ये ग्यारहवां मूल कर्तव्य है हमारे भारतीय संविधान में, भाग चार का अनुच्छेद इक्यावन का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक मूल कर्तव्य, और ध्यान रखना इनकी कुल संख्या क्या है, 11 है। समिति कौन सी थी? सरदार स्वर्ण सिंह समिति। कब आई? 1976 में। संशोधन 42वां संविधान संशोधन 1976 था। ठीक है, ये बातें आप ध्यान रखिएगा, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। एक एक इसका एक एक फैक्ट, इसका एक एक फैक्ट एक एक क्वेश्चन है, ये समझ लीजिए। इसका एक एक फैक्ट जो है एक एक क्वेश्चन है। समिति तो लगभग पूछी जाती है, हर एक चीज़ मैंने यहाँ से इंपॉर्टेंट उठाई है। तो ठीक है, मैं बात कर लूँ थोड़ी देर के लिए 42वें संविधान संशोधन की, इसे मिटा देता हूँ मैं। ठीक है, थोड़ी सी चर्चा करेंगे हम लोग 42वें संविधान संशोधन की तरफ, क्योंकि ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे लगभग क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो ध्यान रखिए, हम बात करते हैं थोड़ी सी 42वां संविधान संशोधन 1976 किसकी सिफारिश पे आया? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति। समिति कौन सी थी? ध्यान रखिएगा, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। ठीक है, आप ध्यान रखेंगे, सरदार स्वर्ण सिंह समिति थी। और इसमें क्या-क्या जोड़ा गया भाई, क्या-क्या इसमें चेंजेस किए गए। देखो ये ना आपातकाल में आया था, जब इंदिरा गांधी ने आपातकाल लागू कर दिया था उस समय आया था। तो बहुत सारे ज़्यादा मतलब इसको जो है लोग लघु संविधान भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, कुछ लोग इसे लघु संविधान भी कहते हैं, क्योंकि बहुत सारे अनुच्छेदों में चेंजेस कर दिए गए थे, जिसके कारण ही इसे लघु संविधान कहा जाता है। मुख्य इसमें क्या-क्या बातें हमें याद रखनी है? सबसे पहली बात जो आपको याद रखनी है वो ये कि इसी के तहत मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया, ध्यान रखिएगा, मूल कर्तव्यों रूस से लिया गया था। कितने मूल कर्तव्यों को? तो 10। ठीक है, 11वां तो आपका 2002 में जोड़ा गया था, तो 10 मूल कर्तव्यों को इसके तहत जोड़ा गया। दूसरी बात प्रस्तावना में, ठीक है, प्रस्तावना में ये क्वेश्चन पूछा गया है, प्रस्तावना में कुछ शब्द जोड़े गए थे। एक तो आपका था समाजवादी, समाजवादी, दूसरा था पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष, ठीक है, पंथ निरपेक्ष, और तीसरा था आपका अखंडता, अखंडता, ये जो शब्द थे ये भी इसी के तहत ब-, बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए। अच्छा, उस समय चल रही थी इमरजेंसी, तो इमरजेंसी में इलेक्शन तो हो नहीं सकता, तो क्या किया गया कि लोकसभा जो राज्यसभा थी, लोकसभा राज्यसभा, उसका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि लोकसभा तथा राज्यसभा का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, मतलब पाँच साल से छः साल कर दिया गया था। कितना कर दिया गया? पाँच साल से छः साल कर दिया गया था। ठीक है, ये हम बात कर रहे हैं, अ, बयालीसवें संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ छिहत्तर, जो कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति के तहत आया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि कितनी बातें, पहली बात तो समिति आपको ध्यान रखनी, आया कब? उन्नीस सौ छिहत्तर में आया। ठीक है, और, अ, समिति कौन सी थी? सरदार स्वर्ण सिंह समिति। और इसको कहते क्या हैं? तो इसे लघु संविधान भी कहते हैं। और आप क्या ध्यान रखेंगे? और आप इसमें ध्यान रखेंगे कि मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया कितने? दस। प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को क्या किया गया था? जोड़ा गया था। ठीक है, और लोकसभा तथा राज्यसभा का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, मतलब पाँच से छः साल कर दिया गया। एक और बात ध्यान रखिएगा आप कि राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को कैबिनेट, मंत्रिपरिषद, ठीक है, कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य कर दिया गया। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानने के लिए क्या किया गया था? बाध्य कर दिया गया था। और बहुत सारी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की शक्तियाँ छीनकर संसद को दे दी गई थी। तो ये उस समय थोड़ा तानाशाही टाइप का था, ठीक है, बट कुछ अच्छे काम भी हुए थे इसमें। और एक काम और इसमें रह जाता है जो कि थोड़ा सा बड़ा है, मैं इसको रफ कर देता हूँ, आप इसे अगर नोट करना चाहते हैं तो इसे नोट कर सकते हैं, मैं ऊपर का रफ कर देता हूँ, ठीक है। तो एक और बात थी इसमें कि कुछ चीज़ों को छोड़कर, जैसे कि शिक्षा, शिक्षा, वन और वन्य जीव तथा पक्षी, ध्यान रखिएगा, वन्य जीवों, वन्य जीव तथा पक्षियों के संरक्षण, पक्षियों के संरक्षण और नाप तौल आपका आ जाता है, नाप तौल, न्याय प्रशासन, न्याय प्रशासन और एक आपका था हाई कोर्ट, ठीक है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के इनको छोड़ करके, ठीक है, को छोड़ करके, छोड़कर अन्य सभी, अन्य सभी न्यायालयों तथा संगठनों से संबंधित विषयों को राज्य सूची से निकालकर, राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में कर दिया गया। ठीक है, देखिए यहाँ पर एक चीज़ समझा दें कि जो सरकार है वो हमारी सरकार तो भाई दो भागों में बटी पड़ी है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। तो दरअसल बात यह है कि नौवीं अनुसूची में तीन प्रकार की अनुसूचियां हैं। पहली है संघ सूची, दूसरी है राज्य सूची, और मतलब प-, अ, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची। राज्य सूची जो है उसमें केवल राज, उस, उसके तहत जितनी भी चीज़ें आती हैं उस पर केवल राज्य ही कानून बना सकता है। और संघ सूची जो है उसमें जो भी विषय हैं उन पर केवल संघ यानी केंद्र ही, अ, कानून बना सकता है। और जो समवर्ती सूची है उसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं उन पर जो है राज्य और, अ, संघ दोनों यानी कि केंद्र और राज्य दोनों मिल करके कानून बना सकते हैं सलाह के आधार पर। ठीक, तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया कि जो शिक्षा, वन, वन्य जीव तथा पक्षियों के संरक्षण और नाप तौल, न्याय प्रशासन, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को छोड़ दिया। बाकी जितने भी छोटे मोटे न्यायालय और संगठन थे उन सभी से संबंधित जो विषय थे उनको जो है राज्य सूची से निकाल करके समवर्ती सूची में शामिल कर दिया। तो ये था इसका इम्पोर्टेंट यानी बयालीसवें संविधान संशोधन की कुछ इम्पोर्टेंट बातें। अगर आपको इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलता है तो ठोक के आइएगा, ठीक है, गलत नहीं होने पाए। मिलेंगे हम आपको अगले सेशन में ग्यारह तारीख को, क्योंकि दस तारीख को पेपर है, ग्यारह तारीख को मैं आपको मिलूंगा बढ़िया फर्स्ट क्लास एक लेक्चर के साथ पॉलिटी का। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए, रिवीजन भी करते रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।